गाइस तो आज fish cash loan application के बारे में बात करते हैं। ये एप्लीकेशन रियल है या फेक है, इस एप्लीकेशन पे क्या क्या प्रॉब्लम्स आते हैं, ये एप्लीकेशन सेफ है या नहीं, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को आज इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। तो पहले ही मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये एप्लीकेशन नया एप्लीकेशन है और आर बी आई के साथ रजिस्टर्ड तो नहीं है, और है भी तो यहाँ पे लिखा नहीं है, तो हम लोगों को नहीं पता है कि ये एप्लीकेशन रजिस्टर्ड है या नहीं है। और इस एप्लीकेशन का जो customer care email आप लोग देखो, एक जीमेल आईडी है, तो ये कोई प्रोफेशनल लोन एप्लीकेशन तो हमें फ़िलहाल के टाइम पे नहीं लगता है, कोई इंडिविजुअल प्रोसेस हो सकता है, लेकिन नया एप्लीकेशन है इसलिए मतलब यहाँ पे बहुत ज़्यादा से ज़्यादा लोन फ़िलहाल के टाइम पे मिल रहा है, तो इसलिए मार्केट पे इतना चर्चा हो रहा है इस एप्लीकेशन की। और इसमें प्रॉब्लम्स भी आता है, मतलब काफ़ी लोगों को इस एप्लीकेशन पे रिजेक्शन भी मिलते हैं, लेकिन फेक एप्लीकेशन नहीं है गाइस। ये application hundred percent real application है। फ़िलहाल लोगों को इस एप्लीकेशन पे लोन मिल रहा है क्योंकि स्टार्टिंग फेज पे अभी भी वन थाउजेंड से ही मतलब ज़्यादा डाउनलोड्स हुआ है, तो वन के डाउनलोड्स ही हुआ है, आप लोग देख सकते हो। कुछ लोगों को लोन मिला है और कुछ कुछ लोगों को लोन नहीं भी मिला है, तो हर बंदे को लोन नहीं मिलता है। बाकी एप्लीकेशन के बारे में तो आप लोगों को पता ही होगा। और गूगल प्ले स्टोर पे यहाँ पे आप लोगों को अबाउट एप्लीकेशन पे सारी डिटेल्स मिल जाता है, तो आप लोगों को यहाँ पे पता ही होगा। प्रोसेसिंग फ़ीस भी लेता है ये एप्लीकेशन, और यहाँ पे इस एप्लीकेशन पे लोन मिलने में टाइम लगता है गाइस, इंस्टेंटली नहीं होता है। आप लोगों को अप्लाई करके लोन मिलते वक्त एक दो दिन लग जाता है। तो बाकी एप्लीकेशन तो फेक नहीं है। अगर आप लोग पच्चीस परसेंट इंटरेस्ट रेट पे पर्सनल लोन लेना चाहते हो तो यहाँ पे ट्राई करके देख सकते हो। बहुत ही लो सिबिल स्कोर है, फिर भी आप लोग यहाँ पे ट्राई कर सकते हो, लेकिन ऐसी कोई ट्रस्टेड या सेफ है इसका कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। तो अपनी डाटा अपने रिस्क पे डालना, और अगर आप लोगों को अप्लाई करना है तो अपने रिस्क पे करना, क्योंकि आपकी जो भी डिटेल्स आप लोग डालोगे, आपकी जो भी आधार कार्ड पैन कार्ड आप लोग अपलोड करोगे, उसके डाटा किसके पास जाएगा, वो लोग क्या करेगा हमें नहीं पता है। तो अगर अप्लाई करना है तो अपनी रिस्क पे करना है, ठीक है। तो बस इतना ही है। बाकी एप्लीकेशन आप लोग अगर यूज़ करोगे तो आप लोगों को पता चलेगा कैसा है क्या है, अपनी क्या एक्सपीरियंस है, तो कमेंट पे ज़रूर शेयर कीजिएगा हम लोगों के साथ। तो आज की वीडियो में इतना ही है गाइस। आप लोग स्मार्ट बनते हो तो आप लोग अपना डिसीजन खुद से ले सकते हो। आप लोगों को अप्लाई करना है या नहीं करना है आप लोग खुद से डिसीजन ले लेना। तो बस इतना ही है गाइस।